लिप्स्टिक के एक शेड के लिए 20 शेड्स ट्राइ करती है पर्ष के हर इंच का इंस्पेक्शन करती है अब लिए निजर निजर आसन ग्रहन करवे समस्तं को अनुरोद करूचे आजी पत्र अईतियासिद वाली जात्र बढ़ी आरे प्रिय प्रधान मंत्रिंको अभिन अन्दन जण चन भारतिय जनता पाटिर विदायक दलर नेता अहित यह परंपरा नो बानिजर सम्रुद्ध पसरा साधन संपन्नता उडिशार प्रतिक नो बानिजर चित्र मान्यबर केवीजी वर्तमान निजर निजर आशन गरहन करवा पाई मुई समस्तंको नुरत करूछें प्रिय बंदुगन चासिमान कर कल्यान पाई आमर मान्यबर मोदी एठी आसिकरी उपस्ति चैचन जन गल्यान पाई कटक नगर समस्त परिष्ट नेत्र मंडलिंको नुरत करूछें वे फुलाहरा देईकरी तांको अभिननदन जने वापाई मान्यबर प्रधान मंत्री बरेन्य प्रधान मंत्रिंको कटन नगर समस्त कारिय करता जिल्ला सभापती दुई जन अमर बरिष्ट नेता समिर्दे नएन महांती विश्वजित महांती एबंग बिनोत दास बंदु एबंग कोर्पोरेटर भाई माने शागत जनो चैन आपन मान कुनिबेदन करूछें आपन माने ताली बजाईकरी दांकर अभिननदन करूँ मुईने वेदन करूछें बर्तमान बंदुगाण आपन मान कर अपेख्यार समय समाप्थाउचे निजर उद्यम सास धर्जय वुद्धी सक्पी पराक्रम जथार्त ग्यान अखंड निष्टा एबंग प्रचंड पुरुशार्थरे विकास रधारारे कन्या कुमारी रुका समिर कछरु नैकरी कामुरुप पर्जन्त जिये आगे नवुचंदेश कु विगत चारी वर्ष हला तांकर जनकल्यान करी उपलब धिरवार्त देवा पाई ओडिसार एई पपित्र ओईतिहासिक सास्कृतिक एबं सामाजिक व्यापारिक प्यानकेंदर कु प्रदान मंत्रिंकु मुई उरिशा माटी तरप्रू उत्कल जननी तरप्रू नेताजी बो संकर जन्मस्थली मधुबावुंकर कर मस्थली मा कटंक चंडिंकु कोटी कोटी प्रणाम जैगरी अनन्य जगन्ना थंकर भक्त बरण्य प्रदान मंत्रिंकु अभिनंद जनोंच श्वागव करूँ छें एवं आपन मान कर समनारे जे उपस्तित थां विगत दिनरे आगामी दिनरे चासी मान कर केंता कल्यान हेवा एवं निजर उत्पादित शस्यर देड़ गुणा केंता रेट पाएवे नीम कोटे डिविडिया माद धमरे हो ताल चे शारकार्नकारन पु पस्तित थिवा मुझे तोड लेना बनमाली उस्पत पर देना तुम फेक मातरु भुमी पर सिश चड़ाने जिसपत पर जाए बीर नेक जिवत वस्तारे निजर जिवन को राष्ट पाई समर पीद करिदे थिवा ये और पनर भुमिरे तर पनर भुमिरे समर पनर भुमिरे 21 मातार अच्छरण तले निजर जीबन कु तीले-चल जले चाली तिवा, समाज कु आलकित करी चालू थिवा, असत्रु सत्पतकु नहीं चाली तिवा, एवं ये मृत्तेलो करे जन्मग्रहन करी करी अमरत प्राप्तकरवार मारतिरे आगे चाली थिवा, प्रिय प्रधान मंत्री मान्यवर बरेण्य नरेंद्र मोदी जिंकु निवेदन करूचे उपस्तित जनसाधरणं कर सम्नारे धुई सब्द तांकर गोरव साली का उपलब धिवरा चारी वर्षरक था उपस्थापिट करवा पाईं प्रिय मोदी जी जय जगनात जय जगनात जय जगनात ओडिशार मोर प्रिय भाई भावनी मान्कु मोर नमस्कार कटक शहरर पवित्र माटी को मोर प्रणाम मेरा सोभाग्य है कि आज एंडिये सरकार के चार वर्ष पूरे होने पर इस विशेश आयोजन में मुझे उडिशा की इस महान धर्ती पर आने का आउसर मिला है मैं उडिशा भारतिय जनता पार्टी का अभिनंदन करता हूँ और मेरा सोभाग्य है कि बगवान जगनात जी की धर्ती से जो बगवान जगनात गरीबों का देवता है उठ बगवान जगनात जी की धर्ती से मेरे देश के सवा सो करोड नागरिकों को आज प्रणाम करने का आउसर मिला है साथ वा इसी माटी के उतकल गवरो, मधुबाबु ये उतकल ट्रेंदरी की शुरुवात की थी कटक का तारकाशी, उडिसा की सुक्ष्म कला का एक परतीक है कटक शहर, देश के अनेक, स्वतंतरता सेनानियों और महान व्यक्तियों की जन्ब भूभी और कर्म भूमी रहा है भारत के मुक्ति संग्राम के महान सेनानी, नेताजी सुभाचंद्र वोज का जन्ब भी इसी पवित्र धर्ती पर हुआ था कर्म भीर गवरी शंकर राय, उत्कल मनी गोप बंदुदास ये कैमेरा वाले वहां से हटेगे तो लोग शांत रहेंगे भई भारत माता की उत्कल के स्री डाक्टर हरे कृष्ण महताब बाग में विश्वनात कर भक्त कभी मदुसुदन राव उत्कल रत्न डाक्टर रादगनात रत्स मा रमादेवी जैसे महान बेख्तियों अंगिनत महान विबुतियां आज जब मैं जगनात भगवान की दर्ती पर आया हूँ मैं सभी महापुरुशों को सीस जुका करके नमन करता हूँ यह धर्ती विशेश है यहां का कर्ण करन कुछ करने का होसला देता है यहां लिया हुआ संकर्प शुरू किया हुआ अभियान कभी भी विफल नहीं जाता है भाईयों और बेहनों आपका यसने आपका याथिरवाद आपके आशाएं आपके आकांचाएं यही यही मेरी उर्जा है यही मुझे दोड़ने की तांकत देती है ऐसी भाईयों कर गर्मी के बीच जब आपके आँखों में मैं यह चमक देखता हूँ यह भरोसा देखता हूँ यह आत्म विश्वाद देखता हूँ तो मेरा विश्वाद भी और मजबूत हो जाता है साथवें चार वर्षों ने देख के सबासो करोड लोगों में यह बरोसा पैदा किया है कि हालत बदल सकते हैं स्थीतियां बदल सकती है हमारा हिंदुस्तान बदल सकता है आज स्थितियां बदली है आज देश निराशा से आशा की और ठहराव से निरंतरता की और अव्यवस्ता से व्यवस्ता की और कूशासन से सूशासन की और काले धन से जन धन की और हमारा देश तेज गती से बढ़ रहा है रास्तन निर्मान के लिए हो रहा ये परिवर्तन ही न्यूम इंडिया का आधार है आज बेश के लोगों को भरोसा है कि दिल्ली में बैठी केंद्र सरकार कामाख्या कन्या कुमारी कश्मीर कटक से लेकर बल्या बीदर बाड़मेर तक सबका साथ सबका विकास इस मंत्र पर चलते हुए जन जन के कल्यान के लिए कार्य कर रही है ये वो एंडिया सरकार है जिसके लिए गरीबों का पसीना गंगा यमना नर्वदा कावेरी महा नदी के जल से जल की तरह हमारे लिए गरीब का पसीना भी पवित्र है ये वो एंडिया सरकार है जिसमें बैठे लोग गरीबी जी करके आए है गरीब का दूख सहते हुए आगे बड़े है और इसलिए गरीब की चिंता गरीब का कल्यान उनका सबसे बड़ा कमिट्मेंट है करतब्य है ये वो एंडिया सरकार है जिसके रहते बेश में पहली बार राष्ट्रप्रती उपराष्ट्रप्रती और प्रधान सेवक तीनों का ही बच्पन एक-एक पैसे की कीमत भली बाती समचते हुए बीता है जिनोंने बच्पन से इमानदारी से की गई कमाई का मतलब समझा है भाई और बेहनों चांदी के चमत को और सोने चांदी की चमत की कहावत अरे कहावत छोड़िये हम लोगोंने तो बच्पन ऐसे बिताया है जहां चमत तक नहीं देखा है साथियों इन सालों में एक के बाद एक बेश के कई राज्यों के लोगों ने हमारे काम पर महौर लगाई जनादेश दिया है जनता के इस आसिरवात से ये साब है कि भारतिय जनता पार्टी के नेत्रुतों में एंडिये की सरकार सही रास्ते पर है हमने जनता का विश्वास और जनता का मत दोनों जीता है बिते चार बर्स में पाँच राज्यों में ऐसे बढ़ करके आज बीस राज्यों में हमारी सरकारे बनी है आपके आसिरवात से बनी है आपके विश्वास से बनी है आज देश बर में बीजेपी के पंदरा सो से अधीक चूने हुए विधायक है यहां ओडिशा समेट बेश के अनेग ठानिय निकायों में हमारे हजारों जन प्रतिविदी आज जन सेवा में जुटे हुए है पिछले चार वर्षों में भार्तिय जनता पार्टी सही माइने में पंचायत से पार्लामेंट तक की एक विशाल पार्टी बन चुकी है भाई और बहनों हमें जनता का जो आशिरवाद मिल रहा है ये केवल हमारे दल या किसी नेता की जीत नहीं है बलकि जनता की विकास और विश्वास की जीत है ये उन माताओं का अशिरवाद है जिनको उजवला योजना ने दुमवे की जिंदगी से मुक्ति दिलाई है ये उन बेटियों की मुस्कान है जिनकी सुरक्षा और पढ़ाई को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की मुईम ने प्राफिकता दी है ये उन युवाओं का उस्षा है जिनके सपने मुद्रा योजना और स्कील इंडिया ने पूरे किये है ये उन अन्य दाताओं किसानों का अफिरवाद है जिनको फसल भिमा, सिंचाई और खेती में लागत से डेड़ गुणा की मत सुनिस्षित की गई है भाई और बेनों चार वर्ष पूर्व भारत की जनता के इरादे तो पूरे विश्व में उसी समय गुण्ज उठे थे जब तीन दसक के बाद, तीस साल के बाद उसने पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनाई पूर्ण बहुमत वाली सरकार अपने सयोगी दलों के साथ मिल करके जिस तरह काम कर रही है, जिस तरह के फैसले ले रही है साफ नियत के साथ सही विकास कर रही है उसने दुनिया में देश की साथ को और उच्चा किया है न हम कड़े फैसले लेने से डरते हैं और नहीं हम बड़े फैसले लेने से चूकते हैं भाई यो बहनों, जब देश में कन्फूजन नहीं कमिटमेंट वाली सरकार चलती है तब ही सर्जीकल स्ट्राइक जैसे फैसले लेने की ताकत रखते हैं जब देश में कन्फूजन नहीं कमिटमेंट वाली सरकार चलती है तब ही बन रैंक बन पेंशन का दसकों पुराना बादा हम पूरा करने में समर्थ होते हैं जब देश में कन्फूजन नहीं कमिटमेंट वाली सरकार चलती है तब ही बसकों से अटका हुआ बेनामी संपती कानौन लागू होता है दुश्मन की संपती जब तकरने वाला स्वत्रू संपती कानौन हम लागू करने में सफल होते हैं जब नीतियों से जान बुचकर कन्फूजन नहीं फ्रलाय जाता जब कमिटमेंट वाली सरकार चलती है तब बैंकों से कर्ज लेकर ना लोटाने वाली कंपनियों को भी अपनी तिजोरियां खोलनी पड़ती है और देश को उसका पाई पाई बापस देने के लिए मजबूर होना पड़ता है जब व्यवस्था में कन्फूजन नहीं कमिटमेंट वाली सरकार चलती है पार दर्शिता पर जोर दिया जाता है तब जन्दन बैंक खाते आधार और मोबाईल जे ए एम जेम जन्दन आधार मोबाईल फॉन की त्रिवीत सक्टी से 80 हजार करोड रुपिय से जादा गलत हाथों में जाने से ये रुपिय भारत की जन्दा के बच जाते है जब जन्दा के बीच कन्फूजन नहीं प्रालाया जाता जब कमिट्मेंट बाली सरकार कलती है तब का तब बेश का राज कोचिय गाता कम करने का प्रयास सफल होता है भाई यो और बेनों सफ्टा के लिए देश को ब्रमित करने वाले देश से जुठ बोलने वाले नकाले धन और प्रस्टा अचार के खिलाब कारवाई कर सकते हैं और नहीं देश को टैक के जाल से मुक्ती दिलाने का काम कर सकते हैं काले धन और प्रस्टा अचार के खिलाब जिस लड़ाई का कमिट्मेंट लेकर हमारी सरकार चल रही है उसने किस तरह कटर दुश्वनों को भी दोस्त बना दिया है ये भी देश के सबासो करोड लोग भली बाती समझते हैं ये सारा खेल ये देश देखता है जनता सब कुछ जानती है पिछले चार वर्षों में जांट एजन्सियों के द्वारा करीब तीन हजार छापे मारे गए स्रिविन छापों से करीब 53,000 करोड रुपिये की अगोशित आयका पता चला है एजन्सियों द्वारा किये गए 35,000 से जादा सरवे में 45,000 करोड रुपिये से जादा की अगोशित आयका भी पता चला है बेनामी संपति कानून होने के लागू होने के बाद इतने कम समय में 35,000 करोड 35,000 करोड रुपिये से जादा की संपति को जब तक किया जा चुका है सरकार में देजबर में विस्से अधिक ऐसी टीमें बनाई है जो सिर्फ बेनामी संपतियों को खंगालने का काम कर रही है बस्ता चार के खिलाप चल रही जाच की वज़े से आज और मेरे देश वाथियों मैंने आपको बादा किया था आज वरना ये कलपना थी अरे बड़ों को तो कुछ होता ही नहीं छोटे लोग मरते है भाई यो भनो आज आज इस देश में चार पुर्व मुख्यमंत्री जेलों में है काले धन के खिलाप सक्त S.I.T. के घरन से लेकर सक्त कानून बनाने और जान की वज़े से जो हरकम मचा है उचसे बहुत लोगों को एक मंच पर लाकर के खड़ा कर दिया है पाज हजार करोड के गोटाले के आरोप में जमानत पर चल रहे लोग हो या अलग-अलग आरोपों और गोटालों में गिरे हुए लोग हो ये सारे अभी कट्थे हो रहे हैं ये देश को बचाने के लिए नहीं ये खुद को बचाने के लिए अपने अपने परिवारों को बचाने के लिए अपनी स्वार्त सिद्धी के लिए एक होकर अस्थीरता कर पैदा करके उसका फाइदा उठाने की फिराक में है जनता सब को जानती है उनके इस खेल को बली बाती जानती है बाई ये बेहनो चार साल पहले बेश के सामने जो सवाल थे जिस तरह का माहोल का उसे याद करना बार बार याद करना आवश्चक है ये याद रखना जरूरी है कि जिसे एक परिवार ने जिसे एक परिवार ने 48 एर 38 साल देश पर राज किया उसने देश की कितनी परवा की ये याद रखना जरूरी है कि फैमिली फर्स फैमिली फर्स के आगे नतमस्तक कांग्रेस के 48 साल में पीडी दर पीडी कैसे एक परिवार के लिए सत्ता ही सत्ता के सिवाए कुछ नहीं सत्ता ही सब कुछ रही है कौन भूल सकता है लाखों करोडों के गोटालों की वो खबरें देश विदेश में सरबिंदगी की वज़ब बनने वाले वो प्रश्टाचार के कारणाव हैं देश के विकास से ज़्यादा अपनी और अपनी टोली के विकास के लिए किसी भी हद तक चले जाने की कर्तूत है रिमोट कंट्रोल से संचालित एक प्रधान मंत्री और इन सबसे भी ज़्यादा केमीनेट और प्रधान मंत्री कारियाले से बाहार किये जाने वाले फैसले और वो भी मंत्रियों को इमेल पर निर्देश दिये जाते थे इन लोगों ने मिलकर देश की साथ को कहां से कहां पहुचा दी थी देश के लोग ये कभी नहीं भूल सकते हैं